आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
जल संस्थान गंगा जल परियोजना के तहत वाटर वर्क्स जीवनी मंडी के पास वाटर वर्क्स चौराहे से आगरा किला मुख्य मार्ग पर गहरी सीवर पाइपलाइन डालने का कार्य करा रहा है। इससे मुख्य मार्ग पर दिन भर जाम के हालात बने रहते हैं। जल संस्थान गंगा जल परियोजना के तहत वाटर वर्क्स जीवनी मंडी के पास वाटर वर्क्स चौराहे से आगरा किला मुख्य मार्ग पर गहरी सीवर पाइपलाइन डालने का कार्य करा रहा है। इससे मुख्य मार्ग पर दिन भर जाम के हालात बने रहते हैं।
शहर में जीवनी मंडी में तीन महीना से ये जो पाइपलाइन के लिए खुदाई हुई है, चैम्बर ने समय समय पर मांग की है कि इसकी सड़क तुरंत बनाई जाए, लेकिन अभी तक सड़क नहीं बनी है। संबंधित विभाग का कहना यह है कि उसमें कुछ लीकेज रह गई है, उसके लिए कार्रवाई चल रही है। तो विभाग का कहना यही है कि जब तक लीकेज नहीं मिलेगी जब तक उसको जो है वो आगे हम कार्रवाई नहीं कर सकते। लेकिन हमारा कहना यह है कि इसकी लीकेज भी ढूंढना कोई बहुत बड़ा काम नहीं है। इसको जो है वो जल्दी से जल्दी ढूंढ के इसके निस्तारण किया जाए और सड़क को तुरंत बनाया जाए।
National chamber of commerce and industries UP Agra के अध्यक्ष राजीव अग्रवाल ने कहा कि यमुना किनारा रोड शहर के बीचों बीच एक बाईपास रोड है। यहां से प्रतिदिन हजारों की संख्या में छोटे बड़े वाहन इधर से उधर आते जाते हैं। पाइपलाइन के कार्य से यातायात बाधित होता है।
शहर इधर इस इलाके की पब्लिक को बहुत दिक्कत हो रही है और ये रास्ता मेन रास्ता है इस पूरे क्षेत्र का। एक तरीके से इसको इंटरनल बाईपास मान के चले, क्योंकि यहाँ से सुबह से शाम तक जो है बहुत ज़्यादा ट्रैफिक रहता है और यहाँ से बहुत जनता अपना जो है कार्य करने शहर में जाती है, ताजगंज तक जाती है। इधर पूरी जो है कॉलोनियाँ हैं और उस कॉलोनी की जनता इसी रास्ते से जो है सुबह शाम निकलती है। तो हमारी मांग यह है कि इसको तुरंत जल्दी से जल्दी बनाया जाए।
अब देखना यह होगा कि जल संस्थान कब तक इस रोड पर सीवर पाइपलाइन का काम पूरा करा पाता है। Ajay Bahadur, Sea News Agra.